लास्ट वीडियो में हमने दिखा था स्टार्ट बुल्डिंग वेबसाइट पॉर डिजिटिल मार्केटिंग इस वीडियो में हम देखेगे वेबसाइट कनवर्जन जब आपने अपनी effective website बना ली है, domain select कर लिया है, आपने वो सारे parameters को ध्यान में रखते हुए, free website कैसे बनानी वो भी समझ लिया है, मान के चलते हैं कि आपके बास अपनी website available है, तो आप उस website का convergence कैसे बढ़ा सकते हो, एक convergence एक website के लिए क्या importance रखता है, वो आपको ये वीडिय बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि अगर आज 1000 यूजर आपको particular result दे रहें, तो आप 2000 यूजर के लिए जाओगे, result उस मताबिक बढ़ेगा, बट अगर आप 1000 यूजर को ही quality जादा दोगे, तो उसे में सब जाबा convergence निकाल सकते हो, तो effort सिफ 1000 यूजर के लिए जारे है, cost 1000 य पड़ेगा, सबसे पहले किसी भी website के लिए important जो चीज होती है, वो मैं कहूँगा, landing page होता है, convergence को मैं क्यो landing page से जोड रहा हूँ, क्योंकि जब user कोई भी request लेके online जाएगा, तो उसको बहुत साइज जगा से अब target करने की courses करोगे, और वो campaign को जब follow करके वो आपकी website पर देगा, बट मान लो कि अगर आपका वो landing page उसको proper और effective information नहीं देगा, तो तुरण वहाँ से बाद निकल जाएगा, तो हमें वही gateway जो एक जगह है, उसको strong बनाना पड़ेगा, अब तक तो आप सिर्फ समझो कि landing page होता है और एक particular page होता है, जो user की particular query के relevant में दिखा जाता है बट कैसे उसको और personalized करते हैं, और depth में समझ सकते हैं कि landing page is a web page where potential customers arrive after expressing the interest in one of the several forms of advertising, क्यानि कि अगर वो search engine की बात करू, banner ad की बात करू, google adwords की बात करू, adsense की बात करू, या फिर में email links की बात करू, यह सभी जगहां से user जब click करके आपकी relevant website पे आएगा, तो वो particular जो page होगा उसको मैं landing page करूँगा, जब user आपके website पे आएगा, तो वो कुछ purpose से आएगा, और जो first time वो आएगा, तो आपके landing page पे आएगा, तो कह सकते हैं कि it should be attractive, वो high catching होना चाहिए, वो attractive होना चाहिए, customer को hold करके रखे, and जो भी necessary information एक user को further proceed करने के लिए चाहिए, वो सब उस landing page प पे नहीं मिलेगी, तो customer होना से वापस चला जाएगा, और वो आपकी website का bounce rate पड़ागा, तो आप समझो कि जो opportunity आपको मिलिए, customer को welcome करने की वो opportunity आप में इसकर जाओगे, अगर आपका landing page relevant नहीं है, अब तक से पाफ landing page समझो, बढ़ आप landing page में भी depth में समझते है, कि क्या- यह भी सब types में मैंने बहुत सारे इसे landing page को आपके लिए describe किया है, जैसे landing page overall, 7 types के होते है, जो click-off landing page, lead capture landing page, information landing page, viral, microsite, product detail landing page, home page, इसमें कौन सा important है, कौन सा important नहीं है, कौन से particular type के landing page, या फिर कौन से particular type के situation के अंदर, किस type का landing page रख सकते हो, जो आपको better result देगा, आपको सबसे पहले click-off landing page होता है, जो एक ऐसा landing page कि जहाँ पर आप future में होने वाले benefits को describe करते हो, और कोई free trial से उसको package को upgrade करने के लिए, जो free trial use करने के बाद उसको upgrade करने के बाद क्या-क्या benefits मिलेगे, उसको describe करने के लिए कर सकते है, जैसे यहाँ पर Google का cloud platform है, उसका एक मैंने example ही जैसे यहाँ पर उसमें features identify करके रखें, और properly उसमें बता है कि start your 60 days free trial, आप trial करो, बट आप अगर full package के थ्रू जाओगे तो आपको क्या benefits मिलेगा, तो इस type का जब आप page बनाओ, जहांसे आप user को convince, customer को convince करने की कोशिस करो, उसमें click-to-off landing page कर आ जाता है, जो एक intermediator की तरह ह होता है, particular process को further execute करने से पहले दिखाया जाता है, जैसे हम WordPress website पे गए थे, website building के लिए, तो उस time पे, वहाँ पर packages वाल option था, कि आपको personal जाना है, premium जाना है, business category में जाना है, so, उसके बाता है, lead capture landing page, जो आपके लिए customer की कुछ detail gathered करने के purpose से बनाया होगा, often referred to as squeeze pages, to gather personal data from the visitor like name or email address, अगर मुझे किसी user का name or email address है, तो वह gathered करने के लिए मैं जो page बनाऊँगा, उसको squeeze pages का जाता है, या फिर उसको lead capture landing page का जाता है, जो आपके लिए data collect करेगा, जिस पे in future में आप remarketing का सकते हो, उसके बताता है, infomercial landing page क्या होता है, infomercial landing page के उपर, obviously products और उसकी services के related information तो हो होती है, बट उसके साथ latest offer की information होती है, कि जैसे कि यहाँ पर एक image रखी है, 7-9 December के बीच में particular एक offer चल रही है, जो अगर आप grab करोता चाहिए, infomercial page में से product information नहीं होती, बट वो product information particular offer से relate करती होती, कुछ limited time के लिए जब आपको offers display करनी हो, तब आप infomercial page के थूर जा सकते ह यहाँ पर भी आप देखो, today's BOGO offer और जो भी आप एक limited time period के लिए जो offer display करना चाहते हो, product के relevant, तो उसके लिए जो हम बहुत सारी products को मिला जुला के एक page बनाएगे, promotional page उसको हम information page काएगे, जो particular product के relevant, basic सारी information contain करता होगा, जो इस दोर को help out करेगा, वहाँ से click करके अंदर आ पर share करे, तो जैसे आप अभी learn one के site पर जाओ, best example में आपको बता, तो आप अभी learn one के site पर जाओ, जब यहाँ आप learn one पर click करोगे, तो यहाँ पर facebook, google plus और emails दिया हुआ है, आप facebook पर click करोगे, तो आपको facebook के login के लिए पूछा जाएगा, जब आप login करोगे तो आपको यह भी मुलग और यहाँ से जैसे आप post कर दोगे, आप once post करके देखना, यह फिर चीज आपकी timeline पर post हो जाएगी, और आप देख सकते हो कि इस तरीके से particular चीज viral हो रही है, और फिर आप अपने दोस्तों के बीच में भी share कर सकते हो, learn one के benefits और जो भी details है वगिरा, तो इस तरी पूरा separate area होता है, for example अगर इसको समझाने के लिए बताओ तो Amazon webstore, जो आपको पता है, Amazon जो एक user को product selling की service देता है, उतना है उसके backend में पूरा एक छोटी से दूसरी website चलती है, मैं ऐसा ही बताऊँगा, जिसको webstore का जाता है, जहां पर बहुत सारे user, बहुत सारे ऐसी छोटी software business owner होते है, जो अपने stores बनाते है और product को selling के लिए रखते है, बीच में Amazon कुछ commission लेता है, वो service प्रोवाइड करने के बदले में, तो website है एक separate website है, वैसे Facebook हमें ad manager के separate site, वैसे Facebook basically friends के लिए, friends searching के लिए, और social media के लिए उसके पीछे भी अगर आपको कोई promotional activity करनी है, कोई campaign बन आगे रहन करना है, तो आप कर सकते हो, तो यह सभी example, micro site के example है, जो एक website है, उसी का separate version, जो particular separate purpose के लिए use होगा, और वो बहुत ही depth भी हो सकता है, बहुत ही अलग type की facility भी provide कर सकता है, यह चीज़ों के related हम pages बना है, उसको micro site कहा जाता है, product details, लेंडिंग पर जोता है, जहाँ आपर completely products की, various product की details मिलते हैं, जैसे आपको individual product display नहीं करने पर थी, आप देख सकते हो, तो ऐसे landing pages को product detail landing, जिस भी particular product में user interested हो, उस पर click करेगा, तो उसके relevant page पर चला जाएगा, and at the end home landing page, मैं इसके लिए कोई reference नहीं देना चाहूँगा, मैं किसे को insist भी नहीं करूँगा, कि आप ऐसा वो landing page बनाओ, कि जहाँ पर click करके user home page पर आए, क्योंकि this is the laziest of the all landing page, इतने भी landing page अवलेबल है, उसमें से, मैं इसको सबसे laziest कहूँगा, क्योंकि as such it perform the worst when it comes to the conversion rate, because कि कोई भी user को जब आप home page पर ले जाओगे, तो वहाँ पर बहुत सारी चीज़े अवलेबल हो अपने user को landing page के तुरू follow कराके home page पर ले जाओ, जो उसका interested area है, उसे के relevant आप उसको landing page दिखाओ, तो आपको ज्यादा उसको convert कर पाओगे, conversion rate आप बढ़ा पाओगे, तो बटेर आप home page पर किसी भी campaign को लेके मत जाओ, रादर देन कोई बंदा सिर्फ website को search कर रहा है, तो व कर रहा हो, जब आप landing page बनाओ, तो खुछ को चीजों का ध्यान रखो कि आपको goal specific landing page बनाना है, आपको customer की requirement के मताबिक बनाना है, आप ऐसी खुच सोचो ना, कि आपको कौन-कौन से landing page convince कर सकते हैं, तो आप ऐसे information दो, जो उनको convince कर पाए, last में हर एक page का result track करो कि क्या जो को और improve करो, जो result नहीं दे रहे हैं, उसको change करो, landing page should have a logo, attractive headlines, आप easy understanding of offers और detail डाल सकते हो, आप अपने अच्छे-ची comments जो user नहीं दी है, reviews, product detail, description and most important call to action भी आप दे सकते हो, जहांसे user click करके further proceed करेगा, और at the end एक अच्छा landing page होगा, जो आपकी website पे particular user को hold रखेगा, ज्य motivate करेगा, और वो complete selling process को follow करके payment करे, तब तक उसको convince करके रखेगा, तो एक landing page बहुत important प्रूव करेगा, जिससे आप अब भी कोई भी product or services के बारे में Google पर search करो, कोई एक page पर आप जाओ, जो product का page होगा, उस पर देखो कि क्या क्या चीज़े हो रहे है, क्या चीज़े जो आ वेबसाइट के लिए समझना क्यों जरूर है और उसको क्यों इंफरोग करना जरूरी है, और यह landing page जो मैंने बता है, वो सारे landing page आपको क्यों use करना पड़ेगा, क्योंकि आप अपने website का conversion बढ़ा पाओ, suppose मानलो कि per thousand user, 20 purchase हो रही है, तो मुझे 40 purchase चाहिए, तो मुझे 2000 लो यह जो मुझे particular return of investment दे रहा है, जो भी मैंने costing यह website बनाने में और बगेर हम है, तो मैं 2000 लोगों के 3000 लोगों के पीछे बागू और मैं purchase को बढ़ा उससे better, मैं मेरे landing page को ही इतना attractive और इतना perfect बनाओ, कि जो 1000 लोग आ रहे, वो 1000 लोगों मैंसे भी 40 purchase निकालू, तो मुझे 2000 क पर जो costing करना पड़ेगा, वो मैं 1000 के budget में ही 40 purchase ले रहा हूँ, तो मुझे जो return of investment मिलेगा, वो high मिलेगा, तो एक website का अगर आप convergence बढ़ा सकते हो, वो कैसे, इसे ही नहीं, आप बातों से नहीं बढ़ा पाऊगे, उसके लिए आपको effective landing page, effective content, और हर वो चीज यूजर को provide कर पड़ेगी, जो उसको convince करें कि क्यों उसको competitors की compare में हमारी website से वो product purchase करनी चाहिए, या फिर वो service लेनी चाहिए, तो यह importance से convergence को improve करने का, अगर आप अच्छा convergence improve करोगे, जैसे 1000 के सामने, आप 40 अपना convergence बढ़ाओगे, तो आपका return of investment high हो जाएगा, तो एक अच्छा landing page आप तो customer को hold करके रखेगा, customer को process follow कराएगा, और वो user का interest भी create करके रखेगा, throughout the process, so जो भी आपको necessary changes लगे, जो necessary changes आप करपाओ, वो करो, एन अपनी website के conversions को improve करो, by studying this landing page, और landing page को more user के relevant, और more personalized बनाओ, जैसे ज्यादा-ज्यादा user convince हो के particular product को, services को purchase करने के लिए जाएगे, इस वीडियो में हमने देखा website conversion, नेक्स वीडियो में हम देखेगे, how to create effective web copy for website,